चिंपोंगा चिंपांजी रिहाबिलिटेशन सेंटर में एक चिंपांजी थी जिसका नाम वुंडा था उसे संस्था की प्रमुख जेन गुडाल द्वारा लाया गया था जब वो बहुत बिमार थी और बिल्कुल मरने के कगार पर थी लेकिन अच्छी नर्सिंग और देखभाल के चलते वो बिल्कुल ठीक हो गई फिर जब उसे छोड़ने का वक्त आया तो उसे एक पिंजरे में बंद करके जिंपोंगा आयरलेंड पर लाया गया आयरलेंड पहुच कर जब उसे पिंजरे से निकाला गया तब वो वहाँ अपने चारू तरफ हरियाली देखकर खुश हो गई और वो इतनी भावुक हो गई कि उसने अपनी देखभाल करने वाली संस्था की डॉक्टर जेन गुडाल को गले से लगा लिया और काफी देर तक वो उन्हें गले लगाए रही जैसे वो उनका शुक्रिया आदा कर रही हो और इसके बाद वो अपने घर की ओर चल दी जेन गुडाल भी बहुत भावुक हो गई और काफी दूर तक वो गुंडा को चाते देखती रही इस बेरजुबान की भावुकता को देखकर वहां मौजूद सभी लोग अचमभित रहे गए दोस्तों ऐसे बेरजुबान जानवर के लिए एक लाइक तो बनता है जो बिना किसी लालच वो स्वार्थ के इंसानियत आज भी बरकरार रखे हुए है